अब्छाइकूम दोस्तो मैं हूं हमजा दोस्तों जैसा कि आप लोगों ने टाइटल में देखा ही होगा कि आज की वीडियो में आप लोगों को अन्बोक्सिंग करके दिखाने वाला हूं अपने न्यूवे मेकर की जिबाव आर्डब्ली फोर की तो अगर आप लोग मेरे चैनल पर ने हैं इस होबी के इंटरस्टिड हैं इस होबी का शौक रखते हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें उसके साथ बैल का इकन है उसे भी जरूर प्रेस कर दें ताके मैं अपनी कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफकेशन आप लोगों को मिल जाए दोस्तों ये मेरे चैनल की फर्स्ट अनबॉक्सिंग है तो मैंने सोचा कि मैं अपने टैंक में कोई भी चीज अपग्रेड करूं तो आप लोगों को के साथ उसको शेयर करूं ताके आप लोगों को भी पता होना चाहिए कि मैं अपने टैंक में क् बताउंगा कि इसका कंट्रोलर कैसे यूज करते हैं चले अब इसे हम ओपन करते हैं और देखते हैं कि ये क्या चीज है जी दोस्तों ये देखें कि काफी अच्छा ब्रैंड है जबाओ आर डबल्यू फॉर ये इसका वे मेकर है और यह इसका controller है और यह इसका adapter है तो पहले हम इसका adapter nिकालते हैं कि देखें जी ये इसका adapter है काफी अच्छा डॉप्टर है और अब इसका कर्गा दिखाते हैं कि काफी आच्छ beta है काफी इता क्राफ the एक लग 2 जा थे अप लोक्ष नहीं है तो इसे काफी देखें कि आप लोग हम इस नहो ने का अच्छे से इसको पाइक किया सका दोस्ध का कंट्रोलरर अगर आप लोग देखें कि अब का कलARgesch की तो आप लोग अब परचेश करेंगे तो आपको इसी कलर में मिलेगा आप लोग परिशान नो होगा के कहीं हमें कोई गलत चीज तो नहीं मिल गई और ये इसका कंट्रोलर था ये इसकी साथ डबल टेप है पीछे इसे लगाने के लिए तो अब आपको पंप दिखाते हैं कि दोस्तों ये इसका पंप है अगर आप लोग देखें के छोटा सा पंप है आई थिंक मैक्सिमम इसका जो साइज होगा यहां से लेकि यहां तक बैक वाला मैगनेट निकाल गए अगर हम इसका साइज करें तो इसके सिर्फ तीन इंच का है ये और ये इसके साथ पिछे कि दोस्तों पहले हम अपना पावर हैड्स जो है इससे निकाल लेते हैं और अब अपना जो यह न्यों में कर है इसे हम एड़ करेंगे इसकी पहले तार ओपन कर लेते हैं आख और कि दोस्तों पहले वाला वेमेकर हमने निकाल लिया है अब हम आपको न्यूणों वाला वेमेकर इंस्टॉल करके दिखाते हैं किसेरे इंस्टॉल कैसे करना यह इसका मैगनेट है यह बाहर वाली साइड पर रहेगा और यह फंक के साद जो मैगनेट आैं यह अदरहे साइड से अधर से होगा आप आप लोग कुछ देखिए करें कि किए इसे हम इंस्टोल कैसे करते हैं यह दोस्तों पहले आपने यहां पर जहां पर set करना है वहां पर set कर ले उसके बाद ये जो बाहर वाला magnet है इसे आपने क्लिक कर लेना है और ये देखें कि ये आपका waymaker इंस्टॉल हो गया है तो इसे अब मैं नीचे जो इसका जो controller है उसे set करके दिखाता हूं अंदर वाली side से क्योंकि मैंने अपना controller बाहर नही देखें यह यहां पर आप लोग्त कि इसके अंदर तीजार जैंब अपने और यहां पर क्लिप हो गया और यह इसका एक साथ उन्होंने स्क्रू दियो इसे आप टाइड कर लें ताके आपकी बार बार ये बाहिर निकल जाए इसलिए इन्होंने साथ इसको टाइड करने को लिए दिया और यह कंटोलर है अब हम इसे देखते हैं कि इसे हमने कहां पर एजस्ट करना है इसकी डबल टेप प पर अजस्ट करने और जो यहीं पर दू इसकी दूसरी साइड है इसको आप लोग उतार के इसे यहां पर हम मैं इजस्ट करने वाला हूँ यहां पर इसको लगा लेते हैं कि देखें कि यहां पर यह फिट हो गया बड़ा एज ली और यह हम इसका अडॉपटर लगायेंगे इसके साथ यह कि इसका डॉप हम अश्रूप एक रडॉप टन्नीचे यहां पर हम इससे लगा लेते हैं और जी दोस्तों इसे भी डॉप्टर को लगते हैं और आपको दिख की इसने अपना काम करना स्टार्ट कर दिया आपको टैक भी आपको का मैं की चाहर कर कर दिया और मेरे काल तोड़े से इसमे डिस् टर्ब dying और अगर आप लोगल देखें कि अभी इसकी सेटिंग मैंने सारी सेट करनी इसे कंट्रोलर को आपको यूज करके दिखाता हूं कि इसके कंट्रोलर को कैसे यूज करना है इसका फ्लो अगर आप लोग देखें कि काफी अच्छा फ्लो है और मेरे कोरल काफी तेजी से हिल रहे हैं पर मैं से स्लो रखके चलाऊंगा ताकि मेरे कोरल ज्यादा डिस्टर्ब ना चलियंब आपको इसका कंटॉलर यूज करें के दिखाते हैं कि When You Are क्या-क्या function है और यह कैसे सी यूज करते हैं ये देखें कि यह इसका कंटॉलर है अभी ये full speed पे चल रहा है, ये जा पहला बटन यहां पे mode.org लिखा हुआ है दूसरे बटन और मुझे W1 ही प्संद है मैं W1 ही यूज करूंगा अपने टैंक पे अब इसका मोड चेंज करते हैं अब ये W2 पे शिफ्ट हो गया है और देखें ये अब इस तरह की लहरें देगा W2 पे और इसी के आगे ऐल्स है जहां पे ये आप लोग देखें के ऐल्स में ये बिल्कु दस मिनट के बाद रुक रुक के लहरे देता है फिर दस मिनट के बाद स्टेड चलना शुरू हो जाता है और आगे ये एच है एच मूड में ये बिल्कुल स्टेड लहरे देता है ये बिल्कुल स्टेड चलता है रुक रुक के नहीं चलता और काफी स्पीड से चलता है और लॉन्ग फ्रेस्ट प्रेस नाइट मूड वाली लायट उन व गई पक्राइकर इस वक्त नाइट मूड म...... लॉक्त रहा आधे उन स्पीड के यहाँ से अब एक व्यू अब इसका फ्लॉ प्रेस्ट करते है दम बनाने मूड आधे करें लाइकर करने इसे यहाँ night mood off झाएगा तो अब ये night mood एफ यहां सेaporis is provincia w1 पे पहले से shift करतौंअ 0-1 पे शिफ्ट हो गए इस पीड इसकी यहां से में और ज्यादा यह देखें अब यह sबी कम हो रही आप अब यहीं से ज्यादा हो रही है तो और में इसकी स्पीड फुल ही यूज करूँगा अब इसका डिमर है यह जो स्लो और फास्ट लिखा भाई है स्लो में ये बिलकुल रुक-RUK के लहरे देता हैं मिडियम में नॉर्मल लहरे देता और फास्ट में अगर इसे फास्ट पे करता हूँ तो ये बहुत तेजी से लह फीड वाला बटन चेंज होगा और अगर मैं इसे लॉंग प्रेस करता हूं तो ये देखें के ये अब फीड मूड में आ गया है मेरा इस वक्त वे मेंकर बिल्कुल बंद हो गया है और दस मिनिट के लिए पोज हो गया है तो इसमें आप फिशी को फीड करवाएं फीड करवा का इससे मैंने कभी यूस नहीं किया आई थी मुझे नहीं पता कीसे कैसे यूस करते हैं और अब आप आप मेरा टियंक देखहें और देखें के आपको मेरे टियंक का फ्लो कैसा लग रहा काफी अच्छे पर। अच्छे से। हैपी भी हैं और यह कफ़ी हैं यह देखें कि यह देखेंकर यह बülk greeting बिलकुल नीचे बॉटम पर पड़ू होबा और आप इसके पॉलिप्स देखें कि इसके पॉलिप्स मुव कर रहे हैं और यह जो मेरा जीनिया है यह भी इसमें पाफ़ी है और काफ़ी हुम रहा है इसके साथ साथ तोड स्टूल है वो कहेँ करता के पूरा मैव कर रहा है जी असप़ भी और यह सारे कॉरल्स अ Vader असे तरह तरह काफ़ी आच्छा काम करता है तो आज की वीडियो आप लोगे है कॉमेट में जरूर बताईएगा इसी के साथ मुझे दें इजाज़त अल्ला हाफिज